हलो गाइज, आएम प्रदीभासकर, वेलकम टू अलोपीडिया प्रो, आपको पता होगा कि यूट्यूब पिछले 6-7 महीने या एक साल से यूट्यूब शॉट्स पर काम कर रहा था, यूट्यूब शॉट्स जो कि टिक टॉक बंद होने के बाद इसका क्रेस लोगों में और बढ़ गया, सब सोच रहे थे कि यूट्यूब शॉट्स कितनी देर में आएगा, जो कि टिक टॉक जैसा मजा ले पाएंगे, टिक टॉक की तरह वीडियो बना पाएंगे, सो गाइज, फाइनली, इंडिया में यूट्यूब शॉट्स लांच हो गया है, यूट्यूब शॉट्स सबसे पहले इंडिया में लांच हुआ, इंडिया में लांच होने का रिजन, इंडिया एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, टिक टॉक इंडिया में बंद हो चुक यूज करने के लिए टेस्ट करने के लिए कि यह कैसा वर्क कर रहा है यूट्यूब ने ट्विट करके बताया है यूट्यूब शॉट्स लाउंच हो चुका है बीटा वजन में इस पर एक बहुत बड़ा आर्टिकल भी आया है दोस्तों आपके बहुत से question होंगे कि यह किस तरह काम करेगा monetize होगा या नहीं होगा आप इसमें वीडियो करेट कर पाएंगे और किस तरह अपलोड कर सकते हैं इसमें क्या-क्या feature होंगे इसका सारा detail मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा वीडियो को end तक देखते रहिए चैनल पर नए हैं तो subscribe किजिए साथी bell icon को press किजिए ताकि नए वीडियो आप तक जल्द पहुंच सकें तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं सो गाइज इस application का नाम है YouTube Shots इसमें आप 15 seconds से लेकर 60 seconds तक का वीडियो बना सकते हैं जैसा कि TikTok में feature था 15 seconds से 60 seconds तक का वीडियो बना सकते थे YouTube Shots अभी iOS के लिए नहीं आया है अभी यह सिर्फ Android में आया है वो भी बीटा वर्जन में यह धिरे-धिरे सब के लिए available हुगा Android में भी और iOS में भी जो Apple के phone होते हैं उनके लिए भी इसमें आपको क्या करना होता है जब आप YouTube application अपडेट करेंगे आप देखेंगे कि जो वीडियो अपलोड का आइकन उपर आता था उसकी जगहे अब आपको नीचे एक प्लस का आइकन दिखाई देगा जब उसपर आप क्लिक करेंगे तो आपको एक Shots का option दिख जाएगा इसपर क्लिक करके आप TikTok की तरहे वीडियो बना सकते हैं countdown start होगा 3,2,1 उसके बाद वीडियो बनाना start कर सकते हैं इसमें आपको slow motion जैसे feature और बहुत सारे filter option भी मिलेंगे इसके अलावा और भी बहुत से feature इसमें आपको मिलेंगे तो दोस्तों अभी YouTube की तरफ से clearly नहीं कहा गया है कि इसमें आपको क्या क्या feature मिलेंगे आप इसमें music भी add कर सकते हैं जैसे TikTok में कर सकते थे क्या या music copyright होगा? नहीं, ऐसा नहीं होगा इसमें YouTube आपको एक music library प्रवाइड करेगा जिसमें music और songs भी हो सकते हैं अभी beta version में ही launch हुआ है टेस्टिंग के बाद as per YouTube maximum एक महीने में इसे complete launch कर दिया जाएगा अब सबसे बड़ा एक doubt, एक question कि क्या यह है monetize होगा या नहीं? दोस्तों, अभी clearly कुछ नहीं कहा गया है कि यह monetize होगा या नहीं इसमें जैसे ही कोई update आएगा, मैं आपको जरूर बताऊँगा कि इसमें monetization enable होगा या नहीं इसमें हम add के थुरू revenue कर सकते हैं या नहीं जैसे ही कोई update आएगा, मैं एक video बना कर upload करूँगा YouTube जो की TikTok से बहुत बड़ा platform है TikTok पर 700 million active users थे YouTube पर 2 billion active users हैं आपको पता होगा कि बहुत से short video application launch हो चुके हैं इंडिया में TikTok के ban होने के बाद लेकिन YouTube Shorts आने के बाद सब पीछे रह जाएंगे क्योंकि YouTube का platform बहुत बड़ा है क्योंकि इसमें 2 billion active users है On Papers, YouTube एक major player है short form video का हमें ये देखना होगा कि ये actual में कैसे चलता है Time के साथ और अधिक features एड़ किये जाएंगे ये हैं कहा गया है YouTube की तरफ से आने वाले महिनों में YouTube Shorts और भी countries में launch होगा चलो दोस्तों उमीद करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आया होगा अगर आपका कोई भी सवाल या कोई भी डाउट है आप नीचे कमेंट कर सकते हैं अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए आज की वीडियो में इतना ही धन्यवाद थैंक्यो